इंडिनाइटल्थ हमाकेदार अंदाज में चौदवी सीजन के साथ तीवी के परदे पर वापसी करने के दयार है यानि एक बार फिर से एक से बढ़कर एक आवाज आपको सुनने को मिलेगी यह ऐसा शो है जिसकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है और लोगों को इसका बेसबरी से इंतजा रहता है इस सिंगिंग रियालिटी शो में देश के कोने कोने से लोग हिस्सा लेते हैं देश भर में शो के आउजिशन्स होते हैं पर देश के हर हिसे से कमाल की अवाज वाले सिंगर्स को चुनकर इंडिन आइडल के स्टेज तक लाए जाता है ये शो लोगो का चहेता सिंगिंग रियालिटी शो है और फैन्स को इसका बेसबरी से इंतजा रहता है अब इसके इंतजार के खड़ी खत्म होने को आ गई है शो इस वीक से टीवी पर धहमाकिदार अंदाज में दस तक देने वाला है शो से जुड़े कई प्रोमो सामने आ चुके हैं सोनी टीवी ने एक नया प्रोमो शेयर किया है इस वीडियो में 21 साल की आहाना चिटर जी अपने सिंगिंग से सब को इंप्रेस करती नजर आ रही है आहाना जब मंच पर आती हैं तो श्रिया गोशाल कहती हैं क्या तुम गाने के लिए तयार हो इस पर आहाना हामी भड़ती है तो श्रिया कहती है ठीक है दिल लगा कर गाओ इसके बाद आहाना अकेली है तो क्या गम है सांग गाती है और जजस की खूब वाहवाई लूटती हैं इसके बाद विशाल ददलानी कहते हैं कि क्या कोई और भी सौंग है जो आप गा सकती है इस पर आहाना कहती है कि मैं सानू सर का सौंग नजर के सामने गाना चाहती हूँ जसके बाद कुमार सानू भी मंच पर पहुँच जाते हैं और दोनों साथ में परफॉर्म करते हैं आहाना की सिंगिंग सब को खूब पसंद आती है श्रया घोशाल तो खड़े होकर ताली बजाती है इसके बाद आहाना कुमार सानू जी के पैर चूब कर आशरवात भी लेती है मगर क्या आहाना को गोल्डन माइक मिलेगा या नहीं ये तो आगे पता चलेगा वही एक और प्रोमो में अंजना नाम की कंटेस्टेंट अपनी सिंगिंग का जोहर दिखाती नजर आ रही है अंजना उड़ी उड़ी सौंग गाती है अंजना की परफॉर्मेंस पर विशाल कहते हैं इस बार ऐसे ऐसे कंटेस्टेंट आ रहे हैं जिसको सुनकर भेजा फटा जा रहा है कि कैसे करेंगे वहीं अंजना की परफॉर्मेंस पर श्रया गुशाल भी जूमती नजर आई इसके पहले शो का हिस्सा बनने वाली कंटेस्टेंट आदिया की जलक दिखाई गई जहां वो जुबा पर लागा नमक इश्क का गाती है और जजजस उनकी गाई के से इंप्रेस हो जाते हैं वीडियो में आप देख सकते हैं कि आदिया की आदास सुनकर श्रया गुशाल और बागी जजजस काफी एकसाइडर हो जाते हैं श्रया तो मंच पर जाकर आदिया को गले से लगा लेती हैं फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही अब देख तरे मियो वॉल्फ को